हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे pk-w vs wi-w यानी पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के बीच में जो आज खेला जाएगा वुमेन्स टी ट्वेंटी world cup का मैच। दोस्तों यहां पर हम फुल डिटेल में बात करेंगे, लेकिन मैं आपको पहले ही बता दूं जो फाइनल अपडेट है वो आएगा टेलीग्राम पे। सो आप टेलीग्राम में जरूर जुड़ जाए, लिंक मिलेगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में भी आपको। अगर आपने हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन बटन ऑन कर दे। अब चलिए स्ट्रेट करते हैं मैच की बात। ये मैच खेला जाएगा पाल के ग्राउंड पे। पाल के ग्राउंड पे जहां आपको देखने को मिल रही है एक ड्राई विकेट। उस ड्राई विकेट पे दोस्तों आपको देखने को मिल रही है बहुत ज्यादा टर्न, बहुत स्पिन हो रही है दोस्तों। और वो स्पिन आपको क्या करेगा, वो आपको गेम में स्पिनर्स रखने को मजबूर करेगा। और वही मैं करने वाला हूं आज के मैच में, ज्यादा से ज्यादा स्पिनर्स को लेने वाला हूं। यहाँ पे स्पिन को हेल्प हो रही है पाल के ग्राउंड में बहुत ज्यादा, ठीक है, ध्यान रखना है। रन स्कोरिंग उतना आसान नहीं है। दोस्तों इस वेन्यू पे अभी तक चार मैच खेले जा चुके हैं इसी वर्ल्ड कप में। वो चारों मैचेस आइए देखते हैं। पहले खेला गया था मैच टू इस वर्ल्ड कप का, दस में से पांच विकेटें स्पिन को गई थी दोस्तों, स्पिन को विकेट गई थी, इससे आपको अंदाजा लगता है काफी ज्यादा हेल्प हुई है उनको। Then दोस्तों मैच नंबर थ्री हुआ था जहां पे उन्नीस में से आठ विकेट स्पिन को गई थी। मैच नंबर सिक्स हुआ सोलह में से ग्यारह स्पिन को। Then हुआ मैच नंबर सेवन, सोलह में से सेवन स्पिन सेवन फास्ट, ठीक है, दो रनआउट भी थे, बट ओवरऑल देखोगे इकसठ में से काफी क्रूशली आपको दिखेगा इकतीस स्पिन को विकेट जा रही है। स्पिन को ज्यादा विकेट है, जो हमने पहले ही बात करी, स्पिन पे थोड़ा ध्यान देंगे, रन स्कोरिंग उतना आसान नहीं है। हाईएस्ट स्कोर अभी तक यहाँ एक ही टीम ने किया है, ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ तिहत्तर, उसके अलावा ज्यादा रन स्कोरिंग हुई नहीं है किसी टीम से। तो दोस्तों अब हम हेड टू हेड का देख लेते हैं। हेड टू हेड में दोनों टीम से सोलह मैचेस खेले हैं, सिर्फ तीन बार वेस्ट इंडीज की टीम हारी है, पाकिस्तान यहाँ पे तीन बार सिर्फ जीती है, ठीक है, ज्यादा मैचेस जीती है वेस्ट इंडीज की टीम। लेकिन मेरे हिसाब से आज जो फेवरेट है पाकिस्तान रहेगी। रीजंस, अब ना तो स्टेफानी टेलर के ज्यादा खेलने के चांस है, डिएंड्रा डॉटिन रिटायर्ड है, पिछले दो मैच भी उठा के देख लो वेस्ट इंडीज जीती है, लेकिन आज मुझे लग रहा है पाकिस्तान का एज है। तेरह तीन से भले ही वेस्ट इंडीज आगे हो, चाहे ज्यादा मैचेस अभी तक वेस्ट इंडीज जीती है। परफॉर्मर्स देख लो इनमें एक सौ दो पाकिस्तान ने किए, वेस्ट इंडीज ने चेज मारा। आलिया रियाज के उनतीस थे, टेलर एक बड़ा डिफरेंस चार विकेट और तैंतालीस, Hayley Matthews one plus one wicket, Connell two wicket, Nida Dar seventeen run plus one wicket, ठीक है। मैथ्यूज का रन नहीं आया बट एक विकेट आई। मैथ्यूज का इनके सामने बल्ले से रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। यहाँ नौ रन और एक विकेट, निदा डार उनतीस प्लस एक wicket, Fatima Sana eight not out plus two wicket जीती यहाँ पर भी वेस्ट इंडीज की टीम ही। तो वेस्ट इंडीज की टीम ने यहाँ पे रिसेंट में भी हराया है पाकिस्तान को, बट मेरे हिसाब से थोड़ा एज में अगर मेरे से पूछोगे पाकिस्तान को दूंगा। हेड टू हेड में टॉप स्कोरर कौन रही है, यहाँ पे बिस्मा मारूफ पास अच्छे रन है, थर्टी पॉइंट सिक्स की एवरेज से तीन सौ छह रन है इनके पास, ठीक है। स्टेफानी टेलर टू सेवेंटी फोर, तीस का एवरेज रहा है। निदा दार दो सौ रन किए हैं सोलह मैच में, एक हाफ सेंचुरी भी है और किसी का हाफ सेंचुरी नहीं है। बाकी यहाँ पे डिसेंट ही रिकॉर्ड रखते हैं, चौदह बाईस तेरह एट की एवरेज केवल, यहाँ पे एट पॉइंट एट एट की एवरेज है दोस्तों, ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग करेगा आपको। 8.88 की एवरेज है हेले मैथ्यूज की, तो कोई खास एवरेज है नहीं है, बहुत ही फ्लॉप रही है, ठीक है। बट हेले मैथ्यूज की फॉर्म अच्छी है, plus she can also bowl, वो तो हम मिस कर ही नहीं सकते। तो ग्रैंड लीग में रिस्क लेना हुआ ले लेना, बट स्मॉल लीग में मतलब नहीं बनता, हेले मैथ्यूज ही सीवीसी करनी पड़ेगी, ठीक है। निदा दार 16 में 14 विकेट है, कुनैल 10 में 11, स्टेफानी टेलर 11 में 6, फातिमा सना 3 में 4, हेले मैथ्यूज 8 में 4 विकेट, एफी फ्लेचर 7 में 4 विकेट, ठीक है, ध्यान रख के चलना होगा आपको। दोस्तों अब आपको देखने को मिल रही है पाकिस्तान की प्लेयर रोल्स और रिसेंट फॉर्म, हर एक चीज आपको देखने को मिलेगी। मैं इधर हो जाता हूं आप ताकि आराम से देख लो जिस भी प्लेयर का रोल देखना है और रिसेंट फॉर्म, ये हमने पिछले वीडियोज में भी स्टडी किया है, आप फिर भी एक बार गौर कर सकते हो। लाइनअप में मुझे कोई चेंज दिख नहीं रहा पाकिस्तान की, जवेरिया से ही ओपनिंग करवा रहे हैं, हालांकि वो फ्लॉप हो रही है। चेंज करना है तो यहाँ सिद्रा अमीन को टीम लेके आ सकती है, और कोई चेंज तो मुझे दिख नहीं रहा। लास्ट मैच में मुनीबा अली वाज फैबुलस, बिस्मा ने अच्छा किया, निदा इनकी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। देन और भी कोई मुझे चेंज दिख नहीं रहा। लास्ट मैच में तुबा हसन की एंट्री हुई थी, आई थिंक वही कंटिन्यू करेंगी यहाँ पे पाल के ग्राउंड पे, ठीक है। बाकी इनकी परफॉर्मेंस एक बार ही हम गौर कर लेते हैं। इनकी परफॉर्मेंस में दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कि बल्ले से पहले मैच में चली है बिस्मा मारूफ, ठीक है, दूसरे मैच में चली है इनके लिए मुनीबा अली। कॉमन फैक्टर रहेंगी, फिनिशर इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट आयशा नसीम, यहाँ पे तैंतीस किए निदा दार ने, पहले मैच में जीरो किए थे, ठीक है। ये इनकी जो थोड़ी है बल्लेबाजी की गेम रही है। गेंदबाजी इस टीम की बहुत अच्छी है, स्पेशली स्पिन बॉलर्स पे टीम हैवी रिलाई करती है। स्पिनर्स में कौन है इनके पास? इनके पास तुबा हसन है, दो ओवर डाल के एक विकेट पिछले मैच में, फर्स्ट मैच नहीं खेली, ठीक है। और स्पिनर में निदा दार है, बढ़िया है, दो विकेट निकाली है, पिछले ही मैच में अच्छी बॉलिंग करके विकेट निकाले थे। सदिया इकबाल पास तीन wicket, left arm spinner, Nashra Sandhu पास छह विकेट है दो मैच में, लेफ्ट आर्म स्पिनर। पेसर इनके पास फातिमा सना है, ईमान अनवर, जरूरत पड़ी तो आलिया रियाज। इनमें फातिमा सना इनकी मेन पेसर है, बाकी दोनों ईमान अनवर और आलिया रियाज सपोर्टिंग पेसर आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब इनके एक बार हम नजर डाल लेते हैं फुल स्टैट्स प्लस इन्फो पे। फुल स्टैट्स प्लस इन्फो के बाद मैं आपको बताऊंगा यार रिसेंट फॉर्म के हमने स्टैट्स देख लिए, फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख लिए, क्या बचा सिर्फ प्रैक्टिस स्कोर कार्ड, वो भी दिखाऊंगा अभी, ठीक है। ये इनके आप बल्लेबाजों के देख रहे हो फुल स्टैट प्लस इन्फो, मैं साइड पे हो जाता हूँ ताकि आप इजीली देख पाओ। देन दोस्तों यहाँ पे आपको इनके बॉलिंग के फुल स्टैट प्लस इन्फो दिखेंगे। अब मैं आपको लेके जा रहा हूँ यहाँ पे वार्म अप मैच के स्टैट्स प्लस इन्फो पे। ईच प्लेयर यहाँ पे आपको स्टैट्स देखने को मिल गया है, ये वार्म अप के आप देख रहे हो। उम्मीद करूंगा इस स्लाइड्स का आप यूज करोगे क्योंकि बहुत मेहनत लगती है ये बनाने में, ठीक है। अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अब हम देख रहे हैं वेस्ट इंडीज का player roles plus recent form. इनके भी आप प्लेयर्स का देख सकते हो। इनकी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर चेंज हो गई है, सी नेशन बाहर हो गई है, ब्रिटनी कूपर आई है एंट्री, लेकिन लास्ट मैच में खिलाया नहीं गया ब्रिटनी कूपर को, और वैसे भी उनका कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है कि मैं आपको कहूँ टीम में लेनी है, ठीक है। सो हम इनके यहाँ पे देखते हैं लाइनअप में। लास्ट मैच में बहुत चेंजेस हुए। लास्ट मैच में ट्रिस्टन होल्डर खेली, जायदा जेम्स खेली और ये मैच जीती भी, लेकिन आयरलैंड की टीम ने भी इनको कड़ी टक्कर दी। फॉर that reason मुझे लग रहा है पाकिस्तान फेवरेट है, बट इनके पास बॉलिंग विकल्प बहुत है दोस्तों, एवरीबडी कैन बॉल इनकी टीम में। आप इनके लिए देखो रशादा विलियम्स और कैम्बेल को छोड़ दो, बाकी सब रेगुलर बॉलिंग कर लेती हैं। दोस्तों यहाँ पर आप इनके प्लेयर की परफॉर्मेंस देख रहे हो। हेले मैथ्यूज इनकी टीम की मेन प्लेयर हैं। लास्ट मैच में वो रही लास्ट तक, तभी ये जीते। 66 की उनकी बहुत इंपॉर्टेंट इनिंग्स थी। रशादा ने 17 किए थे, कैम्बेल 34 30 8, अच्छी प्लेयर हैं।
शिनेल हेनरी ने की है यहाँ पे कंट्रीब्यूशन करी, यहाँ पे गजनबी ने कंट्रीब्यूशन करी, बाकी बल्ले से ज्यादा कुछ कर नहीं पाई है। एलिया अलेन आ गई थी, एक आधा ओवर भी डाल लेती है। सी नेशन अब इंजर्ड हो चुकी है, बेंच पे आपको टेलर और सलमान भी मिलेंगी, डिसेंट सा ही कंट्रीब्यूशन रहा है। टेलर इंजरी है तो मेरे को लगता है वैसे ही नहीं खेलेंगी, ठीक है। इनकी गेंदबाजी पे चलते हैं दोस्तों, गेंदबाजी में बहुत विकल्प हैं इनके पास, मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ। ट्रिमेंडस आप कह सकते हो विकल्प, आठ नौ विकल्प होना एक टीम में भैया बहुत बड़ी बात है। लेकिन लास्ट मैच में गजनबी खेली बट ओवर नहीं डाला, एक विकल्प गायब। यहाँ पे केवल एक ओवर मिला आलिया अलेन को, जायदा जेम्स ने ओवर नहीं डाला, शकेरा सलमान खेली ही नहीं, ठीक है, ये आपको दिख रहा है डिड नॉट प्ले. बाकी की बॉलर्स ने अच्छे ओवर डाले थे। शिनैल हेनरी को तीन ओवर मिले थे, तीन विकेट भी है इनके पास टूर्नामेंट में। रामराक ने दो मैच में पूरे पूरे ओवर किए, चार विकेट निकाली है। एफी फ्लेचर ने नौ ओवर डाल के तीन विकेट निकाली है, पिछले मैच में चार ओवर थे। शमिलिया कोनेल पहले दो मैच में विकेटलेस, लास्ट में इन्होंने सीधा तीन विकेट निकाली, गेम चेंजर बताई थी मैंने, ट्वेंटी ओवर डालती हैं, ठीक है, इस वजह से। हेले मैथ्यूज को विकेट कम मिली है, भले ही लास्ट मैच में कॉटन बोल्ड मारा था, अच्छी बॉलर है, मेन बॉलर है अपनी टीम की। अब आप दोस्तों यहाँ पे देख रहे हो full stats plus info West Indies women की टीम के, स्ट्रॉन्ग टीम है डेफिनेटली अगर आप देखो, लेकिन अभी जो इनके प्लेयर्स की एब्सेंस है टेलर और डॉटिन, वो इनको वीक कर देती है और इसी वजह से अभी जो है मैथ्यूज की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। हालांकि उनका रिकॉर्ड हेड टू हेड में देखा पाकिस्तान के सामने नहीं है खास, बट स्टिल ये इनके बॉलिंग के प्लेयर्स हैं। फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख सकते हो। वार्म अप मैच के भी स्टैट्स एक बार आप गौर करना चाहो, वार्म अप मैच के भी स्टैट्स गौर कर सकते हो आप वेस्ट इंडीज वुमेन के। ये मैंने कई बार स्लाइड्स एक्सप्लेन की है तो मैं आपका टाइम सेव कर रहा हूं, जो यहाँ पे रीड करना चाहे कर सकता है। मैं चलूंगा मैचअप्स की तरफ। मैचअप्स में पहले हम देखेंगे वेस्ट इंडीज के प्लेयर। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मिलेंगी हेले मैथ्यूज, ये इंपॉर्टेंट है, ये हमें पता है, लेकिन इन्होंने देखो नशरा संधू के आगे विकेट दिया, आलिया रियाज के आगे दिया टी ट्वेंटी में, निदा दार को एक बार ही वनडे, एक बार टी ट्वेंटी, फातिमा सना एक बार टी ट्वेंटी, दो बार वनडे, ठीक है, और सदिया इकबाल को दो बार वनडे, तो ऑलमोस्ट सबके आगे हेले मैथ्यूज आउट हो रखी हैं, ठीक है। रशादा विलियम्स फातिमा सना के आगे खेली है वनडे में, तीन बार आउट हुई है, बड़ा शिकार किया फातिमा सना ने, इस वजह से मैं सना को टीम में लूंगा, ठीक है, क्योंकि स्टार्ट में ओवर करती हैं। कैम्बेल देखोगे निदा दार के आगे आउट हुई है वनडे में, बाकी अनवर ने इनको, ईमान अनवर ने किया एक बार टी ट्वेंटी में, नशरा संधू ने अगेन वनडे में आउट किया। शिनैल हेनरी दो बार फातिमा सना के आगे वनडे में, ओडीआई में निदा दार के आगे हुई है, ईमान अनवर ने एक बार टी ट्वेंटी में किया है, नशरा संधू ने वनडे में किया है। अब चलते हैं पाकिस्तान की बल्लेबाजों की तरफ। इनकी बल्लेबाजों में देखोगे सबसे ऊपर है मुनीबा अली, लास्ट मैच की सेंचुरियन। शिनैल हेनरी ने एक बार वनडे में आउट किया है, हेले मैथ्यूज ने चार बार आउट किया। Off break bowler to a left hand batter, जरूरी नहीं है फिर से मुनीबा हंड्रेड मारे भैया फिर फिफ्टी मारे, लेकिन इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि लास्ट मैच में फॉर्म में, बट हेले मैथ्यूज ने इनको टिकने नहीं दिया है। शमीलिया कोनेल ने एक बार आउट किया, एफी फ्लेचर ने एक बार, शकेरा सलमन ने दो बार आउट किया है वनडे में, ठीक है। इनकी ओपनिंग पार्टनर जवेरिया, शमीलिया कोनेल के आगे तीन बार आउट हुई है, ठीक है, ये टी ट्वेंटी में, दो बार वनडे में भी तो हुई है, बड़ा मैचअप। शिनेल हेनरी ने इनको एक बार आउट किया वनडे में, एक बार हेले मैथ्यूज ने वनडे में, शकेरा सलमन ने इनको आउट किया। जवेरिया पेसर्स पे आउट हुई हैं, क्या बात कर रही है जवेरिया आप, वैसे तो आप बहुत बढ़िया प्लेयर हो, पेसर्स की अच्छी प्लेयर है, बट फिर भी उनके आगे आउट हुई हैं दोस्तों। अगर आप देखोगे शमीलिया कोनेल के आगे पांच बार, शकेरा सलमान के आगे तीन बार, बड़ा मैचअप है, ठीक है।
बाकी यहाँ पे अगर आप देखो बिस्मा मारूफ दो बार एफी फ्लेचर के आगे आउट है, कोनेल के आगे आउट हुई है, लेकिन रिसेंट टाइम में अगर आप देखोगे बिस्मा मारूफ का फॉर्म अच्छा है, ठीक है, ये देख के चलना, इंडिया के आगे रन किए थे। सलमान के आगे भी एक विकेट है, ठीक है। ओवरऑल देखोगे फ्लेचर इनको तंग कर रही है। अगर नीदा दार का देखो, शिनेल हेनरी पे वनडे में आउट है, ठीक है, दो बार आउट हुई है वनडे पे मैथ्यूज के आगे, कोनेल के आगे एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे। इसके अलावा फ्लेचर के आगे एक बार आउट हुई है वनडे में, बाकी एक बार सकेरा सलमान के आगे वनडे में आउट हुई है। बाकी मैचअप अब एक बार और देख लेते हैं अगर कोई प्लेयर अवेलेबल है। आयशा नसीम नॉर्मल एकदम, ओमामा सोहेल का भी लगभग देखोगे शिनेल हेनरी के आगे एक बार विकेट है वनडे में, कोनेल के आगे तीन बार आउट है, लेकिन दो बार वनडे में एक बार टी ट्वेंटी। रैम रख के दो बार आउट हुई है, एक बार वनडे एक बार टी ट्वेंटी। सलमान के आगे एक बार आउट है। आलिया रियाज यहाँ पे हेले मैथ्यूज के आगे तीन बार आउट है, एक बार टी ट्वेंटी दो बार वनडे। कोनेल ने इनको एक बार वनडे में आउट किया है, एफी फ्लेचर ने इनको एक बार टी ट्वेंटी में दो बार वनडे में, आलिया लेन ने दो बार इनको वनडे में आउट किया दोस्तों। तो दोस्तों अब हम अपनी टीम क्रिएट करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको मिलेंगे Muneeba Ali, definitely important player है। लास्ट मैच में ये पहली सेंचुरियन बनी है from the Pakistan women team जिसने शतक मारा एक टी ट्वेंटी मैच में। Phenomenal form, left hand player है, एलिगेंट है, ठीक है। सिदरा नवाज खेलेगी नहीं, रशादा विलियम्स भी ओपनिंग पे आई, स्टेफानी टेलर इंजर्ड थी जिस वजह से रशादा विलियम्स को ओपनिंग करवाई गई और विकेट कीपिंग में भी इन्होंने कुछ पॉइंट दिए, अच्छी खेली थी, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि इनको 100% पिक करना है, आपके ऊपर है। ओपनर विकेट कीपर है, आप ट्राई कर सकते हो, ओपनर पास अच्छा टाइम रहता है, बस ये थोड़ी इनकंसिस्टेंट है, ये इशू है। शमीन कैम्बल वेस्ट इंडीज की अच्छी बल्लेबाजों में आती है। हेले मैथ्यूज के बाद बल्लेबाजों में मैं इन्हीं को टॉप पे रेट करूंगा अगर स्टेफानी टेलर नहीं खेल रही, वरना तो टेलर मेन है। मैं दोस्तों बिस्मा मारूफ के साथ हूं जो पाकिस्तान की वन डाउन पे आती है, इंडिया के सामने 60 प्लस की इंक्रेडिबल इनिंग्स खेली थी, उन्हीं को मैं लेकर चल रहा हूं। आप चाहो कैम्बेल को भी पिक कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्टेफानी टेलर को मैं दोस्तों पिक नहीं करा, लास्ट मैच में इंजर्ड थी जिस वजह से ये खेली नहीं थी। जवेरिया खान आपको मिलेंगी ओपनिंग पे पाकिस्तान की तरफ से। हम सबको पता है जवेरिया खान इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन पिछले कुछ वक्त से इतना अच्छा खेल नहीं पा रही, तो भैया इनका सिलेक्शन काफी गिर गया और मैंने भी कभी इनको पिक नहीं किया पिछले कुछ मैचेस में, ना ही मैं करूंगा। प्लेयर अच्छी हैं, कर सकती हैं काम, लेकिन अभी थोड़ा इनका फॉर्म बिगड़ा हुआ है। सिदरा अमीन लास्ट मैच खेली नहीं। आयशा नसीम ये तगड़ी खिलाड़ी है यार, ये बहुत लंबे लंबे शॉट मारती है, यंग भी है और इनके शॉट्स देखने वाले हैं, टू से थ्री डाउन आके बड़ी हिटिंग कर सकती हैं, ठीक है। ये फिनिशिंग करेंगी, जब जरूरत पड़ी इनको भेज दिया जाएगा। नेशन इंजर्ड हो चुकी है, उनकी जगह ब्रिटनी कूपर ऐड हुई है। कूपर का भी इतना कुछ खास स्टैट नहीं है, नहीं लूंगा। सदाफ स्माश को नहीं लूंगा। जोसेफ और क्रिश्चियन होल्डर को भी नहीं पिक करूंगा। मैं ऑलराउंडर्स पे हेले मैथ्यूज का चयन करूंगा, नीदा दार का करूंगा। अपनी अपनी टीम के बेस्ट प्लेयर्स हैं, दोनों आपको स्पिन गेंदबाजी और बल्लेबाजी करते दिखते हैं, दोनों ही आपके लिए सीवीसी का बेस्ट यहाँ पे विकल्प है, दोनों को लेकर चलना इंपॉर्टेंट है। शिनेल हेनरी ओवर भी करती है, मीडियम फास्ट के रन्स भी मारती है, इनको भी मैंने ले लिया है, इंपॉर्टेंट रहेंगी। आलिया रियाज को मैं दोस्तों नहीं पिक कर रहा हूं। आलिया रियाज लास्ट कुछ मैचेस में ज्यादा ओवर नहीं करी, एक आधा ही ओवर करी है और काफी नीचे बल्लेबाजी करती है फोर फाइव डाउन पे, हालांकि अच्छी बल्लेबाज है।
आलिया अलेन खेलती भी हैं तो मैं देखो प्लेयर अच्छी है, फिफ्टी फिफ्टी का कॉल रहेगा, खेलती हैं तो मैं सोच सकता हूं, बट इतना कुछ खास विकल्प नहीं है, फिफ्टी फिफ्टी है क्योंकि भैया कुछ ओवर कुछ बल्लेबाजी ऐसा सा सीन चलता है इनका। Zaida James again left hand batsman, left arm orthodox, लेकिन लास्ट मैच में कुछ मौका ही नहीं मिला तो इन पे मतलब नहीं है बात करने का, वैसे प्लेयर बढ़िया है। उमायमा सोहेल और कायनात इम्तियाज कोई खेलता है तो उसमें उमायमा को लेना, कायनात पे इतना ध्यान मत देना। उमायमा बढ़िया ऑलराउंडर है, बल्लेबाजी ज्यादा अच्छी करती है, थोड़ी सी स्पिन गेंदबाजी भी। शकेरा सलमान लास्ट मैच खेली नहीं, लास्ट मैच खेली थी नशरा संधू और तीन चार विकेट भी निकाली थी, बहुत अच्छी प्लेयर है, विकेट निकालती हैं। करिश्मा रहमरक को विकेट मिले थे पिछले मैच में, दो अच्छी प्लेयर है, अपने आखिरी ओवर में आके विकेट निकाल के गई थी, दोनों इनकी जो विकेट थी एलबीडब्ल्यू बोल्ड आई थी। देन सदिया इकबाल है, left arm spinner from Pakistan team, ये भी इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली इनको भी टीम में रखूंगा क्योंकि भैया अच्छी विकेट टेकर हैं। एफी फ्लेचर लेग स्पिनर को भी टीम में रखूंगा, चार ओवर पूरे करती है। शमिलिया कोनेल को तब लूंगा अगर वेस्ट इंडीज की पहले बॉलिंग है क्योंकि ये डेथ में डालती हैं। फातिमा सना को जरूर रखूंगा दोस्तों, अच्छी बॉलर है, टाइम टू टाइम विकेट्स निकालती हैं और काफी हद तक आपको थोड़ी सी बल्लेबाजी दे देती हैं। Last but not the least देखो ऑप्शंस देख लो पहले, गुलाम फातिमा लेग ब्रेक खेलती हैं तो अच्छी हैं, ईमान अनवर मीडियम पेसर ले सकते हो खेलती है तो, गजनबी वैसे खेली भी थी बट ओवरकम करती हैं, गजनबी बढ़िया प्लेयर है, थोड़ी बल्लेबाजी थोड़ी मीडियम फास्ट, लास्ट मैच में क्योंकि बॉलिंग नहीं करी मैं नहीं ले रहा। तुबा हसन है लेग स्पिनर और कुनैल है, कुनैल सब लोग लेंगे क्योंकि सेफ है, पहले दो मैच में विकेटलेस, थर्ड में सीधा तीन विकेट, बट मैं तुबा हसन के साथ गया हूं जो मुझे quality leg break bowling option देती है, वेस्ट इंडीज के आगे विकेट निकाल सकती हैं। सो दोस्तों कुछ ऐसी मेरी टीम है, आपको ऐसी मेरी टीम देखने को मिलेगी। इसमें आप कैम्बेल का भी चयन कर सकते हो, कैम्बेल के अलावा आप चाहो कोनेल को भी ले सकते हो। मैं बढ़िया बॉलर्स के साथ गया हूं, ये चीज आप देख के मेरी टीम में समझ सकते हो। लो स्कोरिंग मैच एक्सपेक्ट करो। मैच कहां पर है? पाल के ग्राउंड पे है। पाल पे क्या चलती है? स्पिन। सो मैक्सिमम स्पिनर्स मैंने कवर किया, अदर देन फातिमा आपको सभी स्पिनर्स मिलेंगे। Of course Chinelle Henry is an allrounder जो मीडियम करती हैं, बाकी सभी की सभी आपको मेरी टीम में ये स्पिन बॉलर्स देखने को मिल रहे हैं, बिकॉज स्पिन टू विन ज्यादातर यहाँ पे रहा है। कैप्टनसी इन्हीं दोनों में मैं दूंगा, सीवीसी फॉर श्योर इन्हीं दोनों में मैं दूंगा। अब सोच रहा ये हूं कि कैप्टनसी किसको, वाइस कैप्टनसी किसको। मन है कैप्टनसी निदा दार को देने का, लेकिन सेफ हेले मैथ्यूज है, साठ करके आ रही है। So for only that reason मैं यहाँ पे अपनी कैप्टनसी क्या कर रहा हूँ, हेले मैथ्यूज को दे रहा हूं और वाइस कैप्टनसी मैं दे रहा हूं यहाँ पे निदा दार को। अदरवाइज आप इसका रिवर्स करके अगर फोर मेंबर खेलना चाह रहे हो खेल सकते हो, ठीक है। तो ये भैया मेरी टीम हो गई। मुनीबा अली टॉप पे आपको दिखेंगी, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आपको दिखेगी मैथ्यूज और निदा दार पे। आप जो चेंज करना चाहो दोस्तों कर सकते हो। If you want a screenshot you can definitely go for that, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर आपको लगता है काम की है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर सकते हो, बेल आइकन प्रेस कर सकते हो। और दोस्तों जुड़े रहिए फोरकास्ट फैमिली से, बहुत अच्छा लगता है जब आप कमेंट करते हो अच्छे अच्छे। आज बहुत मेहनत करी है, टायर्डनेस भी है बिकॉज चार चार वीडियोस का काम करके फिर रिकॉर्डिंग हो रही है। उम्मीद करता हूँ आप सपोर्ट करोगे, लाइक करोगे, ठीक है।